हेलो एवरीवन, मेरा नाम है उत्कर्ष मिश्रा। आज के इस वीडियो में हम नया चैप्टर करेंगे। चैप्टर का नाम है चुनावी राजनीति। ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जैसा कि हम ये सीखेंगे कि देश के अंदर चुनाव करवाए कैसे जाते हैं, देश के अंदर चुनाव करवाता तो करवाता कौन है, और क्या किसी चुनाव को हम कैसे कंसिडर करें कि वो जो चुनाव है लोकतांत्रिक है या फिर अलोकतांत्रिक है। तो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद ये सारे जो डाउट्स है वो हमारे मिट जाएंगे और भी बहुत कुछ हमें सीखने को मिलेगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपना चैप्टर चुनावी राजनीति। तो सबसे पहला टॉपिक अपना आता है 3.1 चुनाव क्यों। तो इससे लिए इस चैप्टर से पढ़ने से पहले तो थोड़ा बैकग्राउंड बैकग्राउंड सी चीज़ें दी गई है। तो इसके लिए एक न्यूज़पेपर की कटिंग है, जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि हरियाणा के विधानसभा चुनाव, ठीक है, हो सकता है आप लोगों की ज़्यादा क्लियर ना दिखे, अगर ना क्लियर दिखे तो वीडियो क्वालिटी को आप इंप्रूव करिए, ठीक है, मतलब हाई क्वालिटी पे देखिए, रेजोल्यूशन पे देखिए, तो आपको इस चीज़ें समझ में आएगी। होता क्या है, आधी रात का समय है, उत्सुक भीड़ है, वो चौराहे के पास पिछले पाँच घंटों से बैठकर अपने नेता का इंतजार कर रही है। यानी एक चौराहा है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ लगी पड़ी है और पाँच घंटों से बैठकर अपने किसी एक नेता के आने का इंतज़ार कर रही। और जो आयोजक है, जो मंच संभाल रहा है, वो बार बार उनको दिलासा दिला रहा है कि अभी नेता आने ही वाले हैं, अभी नेता आने वाले हैं। जैसे भी कोई गाड़ी आसपास गुजरती, सभी लोग नेता खड़े हो जाते, देख सभी की गर्दन घूम जाती, उनको लगता कि हमारा जो नेता है वो हमारे बीच आ चुका है। फाइनली जो नेता है वो आते हैं। उन नेता का नाम है श्री देवी लाल, जो कि हरियाणा संघर्ष समिति के प्रमुख हैं, जो गुरुवार से उस रात करनाल में भाषण देने वाले देने आने वाले हैं। तो कौन है जिन जो भाषण देने आ रहे हैं? श्री देवीलाल। इनका नाम जरूर याद कर लीजिए, ये आगे बहुत काम आएंगे इस वीडियो में। आता है छिहत्तर वर्ष के ये नेता है। आजकल पूरे इनको ज़रा से भी फुर्सत है ही नहीं। क्यों? क्योंकि सारा टाइम ये राजनीतिक कार्यक्रम में बिजी रहते हैं। वो सुबह आठ बजे से लेकर शाम को रात के ग्यारह बजे तक काम इनका कार्यकाल चलता रहता है। जगह जगह जाके चुनावी सभाओं में जाकर अपना भाषण देते हैं। लगभग अभी तक आज नौ चुनावी सभाओं में जाके भाषण दे चुके हैं और लगभग ये काम वो तेईस महीनों से कर रहे हैं। कोई आम इंसान तो चक्कर खा के गिर जाए, लेकिन वो इतने चौहत्तर साल छिहत्तर साल के होते हुए भी वो इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। क्लियर? और आखिर वो कार वो ऐसा कर क्यों रहे हैं? जस्ट because of चुनाव आने वाले हैं और वो चुनाव की तैयारियां कर रहे हैं। तो अभी हमने एक नाम सुना, नाम है जिनका नाम है देवीलाल। ठीक है, देवीलाल विपक्ष के नेता चौधरी देवीलाल ने एक न्याय युद्ध नामक आंदोलन नेतृत्व किया था। अब इनके बारे में अगर थोड़ी और चीज़ें जानें तो जो चौधरी देवीलाल हैं, इन्होंने एक न्याय युद्ध नामक एक आंदोलन शुरू किया था और लोक दल नामक अपनी पार्टी का गठन किया। और यानी चौधरी जो देवीलाल है वो किस पार्टी से बिलोंग करते हैं? लोक दल पार्टी से बिलोंग करते हैं।
चौधरी देवीलाल ने वादा किया, क्योंकि चुनाव का टाइम है तो उन्होंने वादा किया कि अगर वो चुनाव जीतते हैं तो वे जो छोटे व्यापारियों और किसानों के कर्ज माफ कर देंगे। जैसे सभी नेता प्रॉमिस करते हैं कि आप हमें वोट दो तो हम ये चीज़ें करेंगे, उसी तरीके से चौधरी देवीलाल ने भी यही प्रॉमिस किया कि अगर आप मुझे आने वाले चुनाव में वोट करोगे तो मैं आप लोगों पे जो कर्ज है उसे माफ़ कर दूंगा। अब जाहिर सी बात है, जब कर्ज माफ़ की बात है तो काफ़ी सारे जो लोग हैं वो अट्रैक्ट तो होंगे, और ऐसा हुआ भी। इसका रिजल्ट ये निकला कि लोकदल और उसकी सहयोगी पार्टियों को राज्य की विधानसभा की 90 सीटों में से 76 सीटें मिली। यानी जब इलेक्शंस हुआ तो लोकदल तो था ही था, लेकिन इन लोगों ने क्या कर दिया, एक संगठन बना लिया जिसमें और भी अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने मिलकर चुनाव लड़ा। और आप लोगों को ये बता दूं कि पता है किसके खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे, कांग्रेस को टारगेट कर रहे थे, क्योंकि इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी तो ये लोग लोकदल और अदर ऑपोजिशन पार्टीज मिलकर कांग्रेस को हराना चाहती थी, और इसी वजह से अलग-अलग ऑपोजिशन पार्टीज एक हो गई। क्लियर, इतना तो आपको समझ में आ गया। तो अकेले अगर लोकदल की बात करें हम तो उसने 60 सीटें जीती। किसने अकेले? लगभग 60 सीट्स ये जीती, और बाकी की जो सीटें बच गई उनमें से 5 सीटें किसने जीती? कांग्रेस ने जीती। क्लियर, और जो बाकी बच गई वो अदर ऑपोजिशन पार्टीज ने जीती। तो हम ये देखते हैं कि लोकदल को बहुमत मिला, उसने सरकार बनाई। फिर होता क्या है, राज्यपाल ने जो देवीलाल है उनको नए मुख्यमंत्री के रूप में संभालने का निमंत्रण दिया कि आइए भाई, और आप अब से नए मुख्यमंत्री हो और आप देश की भागदौड़, आपके इस राज्य की भागदौड़ अब आपके हाथों में है, राज्य की, माफ करिएगा। ठीक है, चुनाव परिणाम के 3 दिन के बाद ही मुख्यमंत्री वो बन गए। जब चुनाव परिणाम हो आया उसके 3 दिनों के अंदर ही सारा काम हो गया, भाषा शपथ उपत लेते ना, वो सारा चीज हो गया और उन्होंने अपना पद संभाल लिया। अब जैसे ही वो मुख्यमंत्री बने, उन्होंने, उनकी सरकार ने क्या किया, एक आदेश जारी कर जितने भी छोटे किसान, खेतीहर मजदूर और छोटे व्यापारी पे ऋण था, बकाया ऋण था, उसे माफ कर दिया। जैसा कि उन्होंने प्रॉमिस किया था कि जैसे ही इलेक्शंस में अगर आप हमें वोट दोगे और हमारी सरकार बनी तो हम लोन माफ़ कर देंगे, और ऐसा उन्होंने किया भी, लोन उन्होंने माफ़ कर दिया। और उनकी पार्टी लगभग 4 वर्षों तक शासन किया। और नेक्स्ट टाइम जब इलेक्शंस हुए 1991 में, जब नेक्स्ट टाइम चुनाव करवाए गए तो इस बार ये पार्टी हार गई, लोकदल और उसकी जो अलायंस पार्टी थी वो हार गई। रीज़न, उन्होंने काम अच्छे नहीं किया होंगे या और भी कुछ उनके जनता के प्रति नाराज़गी होगी और भी ब्ला ब्ला के रीजंस। लेकिन इस बार किसकी सरकार बनी, इस बार अगेन कांग्रेस पार्टी ने चुनाव जीता और उन्होंने सरकार बनाई। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिला कि पहले थी गवर्नमेंट कांग्रेस की, कांग्रेस गवर्नमेंट की थी, फिर लोक दल की गवर्नमेंट बनी, जनता ने लोक दल को चुना, फिर लोक दल को हला हराकर किसको चुना, कांग्रेस को चुना। तो इससे हमें ये पता चलता है कि चुनाव क्यों से कि चुनाव होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इससे अगर कोई एक बंदा काम अच्छा नहीं करता, कोई एक पॉलिटिकल काम अच्छा नहीं करती, तो उसे हम सबक सिखाने के लिए दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को चुन सकते हैं, और कल को वो भी अगर काम अच्छा ना करे तो हम किसी और पार्टी या उसी दोबारा पार्टी को चुन सकते हैं। ये उनकी आंखें खोलने के लिए है। तो इससे हमें ये पता पता चलता है कि देश के अंदर चुनाव होने तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि हम अपने एक सही रिप्रेजेंटेटिव को चुन सके। क्योंकि पिछली बार हमने जिसको चुना हमें वो ठीक नहीं लगा, इस बार हमने इसको इस पे ट्रस्ट किया लोक दल पे, ये भी हमें ठीक नहीं लगा, फिर हमने कहा कि चलो एक बार दोबारा इस पे ट्रस्ट करके देखते हैं, और अगर आगे चल के फिर से कभी ट्रस्ट देखेगा तो हम या तो दू, किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज, किसी दूसरे कैंडिडेट पे हम अपना विश्वास जताएंगे और उनको ना वोट देकर जिन्होंने हमारे साथ धोखा किया उनको ना वोट देकर हम उनको सबक सिखाएंगे। तो इससे हमें ये पता चलता है चुनाव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये छोटी सी वीडियो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो तीन काम में से कोई भी दो काम जो आपको ठीक लगता है आपके ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ, लाइक कमेंट एंड शेयर, इन तीनों में से जो भी दो चीज़ आपको प्रेफर लगती है वो करना मत भूलिएगा। इस वीडियो कुछ चीज़ों को हम कवर करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट एक मार्क के क्वेश्चन, एमसीक्यू, लॉन्ग, सारी चीज़ों को अच्छे से कवर करेंगे। वीडियो पूरी आप इससे रिलेटेड और भी चैप्टर्स की वीडियोस बनेंगे तो उनको ज़रूर देखिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।